Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो अजमेर के चौहान शासकों में आज हम पढ़ेंगे विग्रहराज चतुर्थ, जिन्हें कहा जाता है बीसलदेव। तो इनका समय है ग्यारह सौ अट्ठावन से ग्यारह ईस्वी का। तो इनके बारे में जो है वह बहुत बातें हैं जो आपको याद रखनी जरूरी होंगी, क्योंकि एग्जाम में आपके आगे जो आपका एग्जाम होगा तो वहाँ यहाँ से क्वेश्चन जो है वो हंड्रेड परसेंट आएगा। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आएगा क्योंकि एग्जामिनर का फेवरेट है ये टॉपिक विग्रहराज चतुर्थ। चौहान वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये सबसे पहले शासक थे जिन्होंने दिल्ली पर अधिकार किया तोमरों को हराकर। इससे पहले दिल्ली पर अधिकार जो है वो चौहान शासकों ने नहीं किया था, तो सबसे पहले शासक हैं जिन्होंने दिल्ली पर अधिकार किया। इसी वजह से चौहानों का स्वर्णिम काल, सपाल दक्ष का स्वर्ण काल जो है वह विग्रहराज चतुर्थ के शासनकाल को कहा जाता है। चलिए अब हम पढ़ते हैं चौहान वंश का सबसे शक्तिशाली शासक विग्रहराज चतुर्थ हैं। इन्हें कवि और विद्वान ये भी कहा जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि इन्होंने कई नाटक लिखे थे और विद्वानों के तो ये आश्रयदाता कहे जाते हैं, क्योंकि इन्होंने योद्धाओं वीरों को तो ये आश्रय देते थे, इसके अलावा विद्वानों को भी ये आश्रय देते थे। चौहानों का स्वर्णिम काल, सपाल दक्ष का स्वर्ण काल, ये हमें मिलता है दिल्ली के शिवालिक शिलालेख में। तो दिल्ली का शिवालिक जो शिलालेख है उसमें चौहानों का स्वर्णिम काल कहा जाता है विग्रहराज चतुर्थ के शासनकाल को। इन्होंने गजनी के शासक खुसरो शाह को हराया था, दिल्ली के तोमरों को हराया था और दिल्ली पर अधिकार करने वाला सबसे पहला चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ हैं। तो इनका जो उपनाम है वो भी याद रखिएगा, एग्जाम में विग्रहराज चतुर्थ ना होकर केवल बीसलदेव भी आ सकता है। विग्रहराज चतुर्थ ने बीसलपुर कस्बा बसाया, बीसलपुर झील जो है वह टोंक में बनवाई थी। अब ये वाला पैराग्राफ जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विग्रहराज ने अजमेर में सरस्वती कंठाभरण संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया, जिस पर संस्कृत भाषा में जिस पर संस्कृत भाषा में हरिकेली नाटक लिखा था। इस पाठशाला के कुलपति जो थे वो थे पद्मनाभ। ठीक है, अब ये एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है, जो कि आपको कहीं नहीं मिलेगा, कि संस्कृत पाठशाला का जो निर्माण करवाया था विग्रहराज चतुर्थ ने, तो उस पाठशाला के कुलपति कौन थे। ठीक है, तो याद रखिएगा कौन थे, पद्मनाभ थे।
1199 में गुलाम वंश के कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस पाठशाला को तुड़वा दिया और तुड़वा के इसकी जगह ढाई दिन का झोपड़ा जो है वह बनवाया। ठीक है, तो ढाई दिन का झोपड़ा जो कि ढाई दिन में बनकर तैयार हुआ था, जिसे बनवाया कुतुबुद्दीन ऐबक ने संस्कृत पाठशाला को तुड़वाकर और इसे अबू बक्र की देख रेख में बनवाया था। ठीक है, यहीं पर ढाई दिन का पंजाब शाह पीर का उर्स या जिसे मेला कहते हैं तो वह भी लगता है। विग्रहराज विद्वानों का आश्रयदाता कहे जाते हैं, जिस कारण जयानक भट्ट ने इन्हें कवि बांधव की उपाधि प्रदान की और यह भी कहा कि ये जो उपाधि है वो विग्रहराज की मृत्यु के बाद जो है यह उपाधि निरर्थक हो जाएगी। ऐसा उन्होंने इसलिए कहा था क्योंकि इस उपाधि को धारण करने की क्षमता किसी में नहीं है, इसीलिए विग्रहराज की मृत्यु के बाद ये उपाधि निरर्थक हो गई थी। किलहोन का क्या कहना है कि विग्रहराज उन विद्वानों में से था, उन विद्वानों में से था जो कालिदास व भवभूति की होड़ कर सकता था, यानी कालिदास की तरह, ठीक है, और भवभूति की तरह बहुत ही अधिक विद्वान कवि, ठीक है, नाटककार वह विग्रहराज थे, इसीलिए उनकी तुलना कालिदास और भवभूति से की किलहोन ने, और इनके शासनकाल को सपाल दक्ष का स्वर्णयुग कहा जाता है। हरिकेली नाटक, अब इसके बारे में हम देखते हैं कि हरिकेली नाटक में क्या है। किरात वेशधारी भगवान शिव और अर्जुन के बीच इसमें युद्ध का वर्णन किया गया है। ठीक है, तो थोड़ा सा याद रखना है इसको कि हरिकेली नाटक किससे संबंधित है, शिव और अर्जुन के बीच युद्ध से संबंधित है। दरबारी विद्वान और कवि, इनके दरबार में देखिए नरपति नाल और सोमदेव दरबारी विद्वान थे। नरपति नाल ने बीसलदेव रासो ग्रंथ लिखा था, जो कि बीसलदेव और परमार राजा भोज की पुत्री राजमती का इसमें वर्णन किया गया है। सोमदेव जो है, इन्होंने ललित विग्रहराज जो है यह नाटक की रचना की थी, जिसमें विग्रहराज और देसल देवी इनका वर्णन किया गया है। ठीक है, तो बस ये स्टोरी जो है वो एग्जाम में नहीं आएगी, लेकिन फिर भी याद रखिएगा कि नरपति नाल ने विसलदेव रासो ग्रंथ लिखा और सोमदेव ने ललित विग्रहराज नाटक लिखा था। और थोड़ा सा माइंड में याद रखिएगा कि विसलदेव रासो में क्या है, राजा भोज की पुत्री और राजमती का इसमें वर्णन है, ठीक है, और विसलदेव का, और ललित विग्रहराज में विग्रहराज और देसल देवी का वर्णन है। चलिए नेक्स्ट शासक हैं पृथ्वीराज चौहान तृतीय। 1177 ईस्वी से ग्यारह सौ बानवे तक का इनका शासनकाल है। बहुत ही कम उम्र में ये गद्दी पर बैठ गए थे, मात्र 11 वर्ष में।
इनकी जो उपाधि है वो थी राय पिथौरा दल पंगुल यानी विश्व विजेता। तो शाकंभरी के चौहानों में सबसे प्रसिद्ध शासक जो है वो पृथ्वीराज चौहान रहे थे, जो कि मात्र 11 वर्ष की आयु में ही शासक बन जाते हैं। इनका जन्म ग्यारह में हुआ अनहिल पाटन गुजरात में, और मृत्यु होती है ग्यारह सौ बानवे अजमेर में। याद रखना है इनके जन्म का भी, मृत्यु का भी और इनके शासन का समय भी। पृथ्वीराज चौहान के पिता का नाम सोमेश्वर था और इनकी माता का नाम था कर्पूरी देवी, ठीक है। और ये कर्पूरी देवी जो है वो दिल्ली के अनंगपाल तोमर की पुत्री थी। तो विग्रह राज फोर्थ के समय ही दिल्ली के सुल्तानों से जो है वह संपर्क हुआ था चौहानों का। तो दिल्ली के अनंगपाल तोमर की पुत्री जो है वो कर्पूरी देवी थी, जिनका विवाह सोमेश्वर से होता है और इनसे संतान उत्पन्न होती है पृथ्वीराज चौहान, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान का विवाह जो है वह किससे होता है? संयोगिता से होता है और ये राजा जयचंद की पुत्री थी जो कि कन्नौज के शासक थे। तो देखिए थोड़ी सी इनके बारे में स्टोरी है संयोगिता के बारे में कि संयोगिता और पृथ्वीराज चौहान जो है वो एक दूसरे को चाहते थे और जो ये जयचंद थे तो ये नहीं चाहते थे कि इनका विवाह जो है संयोगिता से हो। तो क्या किया था, कन्नौज के जो शासक जयचंद थे इन्होंने राजसूय यज्ञ जो है वह किया था और जिसमें सभी महाराजाओं को बुलाया था बाहर से, लेकिन पृथ्वीराज चौहान को नहीं बुलाया था। यहाँ तक कि इन्होंने पृथ्वीराज चौहान को अपमानित करने के लिए क्या किया कि द्वारपाल के रूप में उनकी ही मूर्ति बनवा के रखवा दी थी। तो संयोगिता ने भी क्या किया, देखिए कि संयोगिता जो है वह वरमाला लेके एक एक राजा महाराजा को देखते हुए आगे बढ़ती गई, लेकिन जब उसने वहां पर पृथ्वीराज चौहान को नहीं देखा तब उसने क्या किया कि जो बाहर जाकर द्वारपाल देखा, जहां पर देखा कि पृथ्वीराज चौहान की मूर्ति ही उनको नजर आ गई, तो उसी को माला पहना दी। फिर भी उस समय जो है वो पृथ्वीराज चौहान जो है वहां पहुंच चुके थे और वो संयोगिता को लेकर जो है वो वहां से भाग जाते हैं, ठीक है, लेकर चले जाते हैं। तो इसी वजह से राजा जयचंद और पृथ्वीराज के बीच में जो है वो दुश्मनी बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये थोड़ी सी स्टोरी थी, एग्जाम में स्टोरी तो नहीं पूछी जाएगी, लेकिन फिर भी याद रखिएगा इस चीज को। इनके पुत्र का नाम था गोविंद राज चौहान, जो कि आगे जाकर रणथंभौर में चौहान वंश की नींव रखेगा। नाना का नाम था आनंदपाल चौहान। तो इंपॉर्टेंट है पृथ्वीराज चौहान के बारे में हर पॉइंट। इनके दरबारी विद्वान जो थे वो कौन थे? चंदवरदाई थे, जिनको विश्व रूप जो है वह भी कहते हैं, ठीक है। और जयानक भट्ट थे, वागीश्वर थे, विद्यापति गौड़ थे, आशाधर थे और जनार्दन थे। चंदवरदाई जिन्होंने पृथ्वीराज रासो लिखा और जयानक भट्ट जिन्होंने पृथ्वीराज विजय की रचना की थी। तो चंदवरदाई, जयानक भट्ट, वागीश्वर, विद्यापति गौड़, आशाधर, जनार्दन, ठीक है। इस तरीके से आप लोग बार बार इनको बोलिएगा जिससे आपको ये याद हो जाए।
1178 में चचेरे भाई नागार्जुन का ये दमन करते हैं और ग्यारह में महोबा का युद्ध होता है, ठीक है। ये महोबा का युद्ध जिसमें ये भंडारकों का क्या करते हैं, दमन करते हैं। और वास्तव में सबसे पहली विजय जो है पृथ्वीराज चौहान की महोबा के युद्ध में ही मानी जाती है ग्यारह ईस्वी में। और इसी वर्ष ग्यारह ईस्वी में ही तुमुल का युद्ध होता है, जिसमें देखिए महोबा के जो शासक हैं परमर्दी देव और उनके सेनापति आला और उदल, तो इनका पृथ्वीराज चौहान के साथ जो है युद्ध होता है, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जो है वह विजयी रहते हैं और आला और उदल जो है वो लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। तो इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की क्या होती है, विजय होती है। ग्यारह में गुजरात विजय, जिसे नागौर के युद्ध के नाम से जाना जाता है, तो देखिए ये चालुक्य भीम सेकंड और पृथ्वीराज थर्ड के बीच में होता है। तो यहाँ संधि होती है चालुक्य भीम सेकंड के सेनापति और पृथ्वीराज तृतीय की तरफ से जगदेव के बीच में। अब देखिए सबसे जो इंपॉर्टेंट युद्ध है वो तराइन का पहला युद्ध और तराइन का दूसरा युद्ध जो कि ग्यारह में होता है। तो ग्यारह में तराइन का पहला युद्ध होता है और इस युद्ध का कारण क्या था कि जो गजनी का मोहम्मद गौरी था, जिसका उपनाम शहाबुद्दीन गौरी कहते हैं जिसे, इसने क्या किया कि तंवर हिंद भटिंडा पर कब्जा कर लिया था। इस वजह से तराइन का जो है वो पहला युद्ध होता है और इसमें पृथ्वीराज जो है वो विजयी रहते हैं। तो देखिए जो दूसरा युद्ध है तराइन का वो क्यों होता है, उसकी वजह जो है कि पृथ्वीराज चौहान निश्चिंत हो जाते हैं जब मोहम्मद गौरी वहां से चला जाता है और उसकी सेना उसका पीछा नहीं करती है। इस वजह से तराइन का दूसरा युद्ध होता है। तो ग्यारह में तराइन का दूसरा युद्ध होता है, इसे निर्णायक युद्ध जो है वह माना जाता है। गौरी ने इस युद्ध में संधि के लिए किवाम उल मुल्क को पृथ्वीराज के पास भेजा था। तो अब गौरी जो है वह बहुत ही सोच समझकर जो है सेना इकट्ठी करके लेकर आता है, लेकिन पृथ्वीराज चौहान को इस बारे में कोई भी खबर नहीं थी कि गौरी जो है वो किस मंशा से आ रहा है, वह दोबारा से युद्ध करने के लिए आ रहा है। तो बहुत ही चालाकी से सबसे पहले तो वो संधि के लिए किवाम उल मुल्क को पृथ्वीराज के पास भेजता है और धोखे से क्या उसकी हत्या कर देता है, ठीक है, और जिस वजह से मोहम्मद गौरी जो है वो विजयी हो जाता है। इस युद्ध के बाद क्या होता है कि भारत में मुस्लिम साम्राज्य की नींव जो है वह पड़ जाती है। तो अब यहाँ पर जो है अधिकार मुसलमानों का हो जाता है। दिल्ली सल्तनत के जो शासक हैं वो यहाँ पर देखने लग जाते हैं। तो पृथ्वीराज का जो भाई है हरिराज, पृथ्वीराज के जो बेटे गोविंद राज को क्या करता है, यहाँ से भगा देता है। तो गोविंद राज का जो है यहाँ पर बस नहीं चलता है और वो यहाँ से चला जाता है रणथंबोर कुतुबुद्दीन ऐबक की अनुमति से, ठीक है। तो क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो यहाँ के शासकों को तभी रहने की मंजूरी देता है, वो कहता है कि बराबर जो है दिल्ली के सुल्तानों को टैक्स देंगे तभी यहाँ पर रह सकते हैं। तो यहाँ से हरिराज जो है वो पृथ्वीराज चौहान के बेटे को भगा देता है और खुद गद्दी पर बैठ जाता है। और ग्यारह सौ चौरानवे में ही रणथंभौर के चौहान वंश की नींव जो है वह रखता है गोविंद राज। पृथ्वीराज चौहान थर्ड के समय मोहम्मद गौरी के साथ जो है वह मोइनुद्दीन चिश्ती जो है वो भारत आए थे। एग्जाम में कई बार ये चीज पूछी गई है। तो मोइनुद्दीन चिश्ती के बारे में जो बात है वो यहाँ से संबंधित है, इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दी है। अब नोट में देखिए मैंने ये लिखा है कि इतिहासकार जो है वो अपने अपने मत देते हैं। वैसे तो मृत्यु जो है वो ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान की हो जाती है, ठीक है, जिसके प्रमाण मिलते हैं। चंदवरदाई का जो पृथ्वीराज रासो है जिसे कि जलहर ने पूरा किया था, ये क्या लिखते हैं कि पृथ्वीराज को मोहम्मद गौरी जो है वो गजनी ले जाता है पकड़ के और वहां पर अंधा करवा देता है। चूंकि पृथ्वीराज जो है वो शब्द भेदी बाण चलाते थे तो चंदवरदाई द्वारा उनको संकेत दिया जाता है मोहम्मद गौरी को मारने के लिए, और मोहम्मद गौरी को वो अपने शब्द भेदी बाण से मार भी देते हैं। लेकिन हम पढ़ते हैं कि 1206 ईस्वी में मोहम्मद गौरी की मृत्यु होती है और ये बात जो है यहाँ पर चल रही है चंदवरदाई के द्वारा ग्यारह सौ बानवे की, ठीक है। तो अब क्या सत्य है ये तो नहीं जानते हैं इतिहासकार जो है वो अपने अपने मत देते हैं, तो हमें तो इनको पढ़ना होता है। तो जो शब्दवेदी बाण जब चला रहे थे तो संकेत दिया जाता है चंदवरदाई द्वारा और उनके जो शब्द हैं वो कहे जाते हैं, वो क्या है कि चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण ता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान, ठीक है। तो इस तरीके से इशारा दिया जाता है और पृथ्वीराज चौहान जो है वो मोहम्मद गौरी को मार देते हैं। ये सिर्फ चंदवरदाई के पृथ्वीराज रासो में लिखित है। ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर का युद्ध होता है मोहम्मद गौरी और कन्नौज के शासक आनंदपाल के बीच में। 1206 ईस्वी में मोहम्मद गौरी की मृत्यु जो है वह खोखरो जाति द्वारा होती है और कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो सत्ता संभालता है। तो ये लाइन जो है वह मैंने क्यों लिखी है, ताकि इस चीज के प्रमाण जो है वो मिलते हैं कि 1206 ईस्वी में मोहम्मद गौरी की मृत्यु होती है। तो हमने जो अभी देखा था चंदवरदाई ने क्या शब्द कहे थे, ठीक है। मोहम्मद गौरी की मृत्यु जो है वो खोखरो जाति द्वारा कर दी जाती है। तो यहाँ आपका पृथ्वीराज चौहान का जो टॉपिक है वो कंप्लीट होता है। तो आप लोग रेगुलर जो है वो इसे देखिए, पढ़िए और पीडीएफ जो है वो आप लोगों को मिलती जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.